नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel airforce exam paper में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग AIRFORCE Y GROUP के लिए रागा के PRACTICE SET नंबर चार को यहाँ पर सॉल्व करेंगे। और अगर आप लोगों ने इससे पहले के PRACTICE SET सॉल्व नहीं किए हैं तो आप लोग उनको भी सॉल्व कर लीजिएगा। और दोस्तों, अगर आप लोग AIRFORCE Y GROUP के और भी PRACTICE SET सॉल्व करना चाहते हैं तो आप लोग इस चैनल से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम लोग स्टार्ट करेंगे प्रश्न नंबर इक्कीस से। और दोस्तों अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है। तो आप लोग उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। शुरुआत करेंगे इक्कीस नंबर से और आपको यहाँ पर तीस प्रश्न मिलेंगे, ठीक है। और इसका पैटर्न बिल्कुल आपके एग्जाम के पैटर्न के आधार पर है, ठीक है। इसमें आपको NON VERBAL REASONING से भी आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर प्रश्न नंबर इक्कीस से। तो देखिएगा यहाँ पर आप लोग अपनी कॉपी कलम को निकाल लीजिएगा और अपने इक्कीस नंबर से पचास नंबर तक नंबर डाल लीजिएगा, ठीक है। जो प्रश्न आप सही बने आप उस पर टिक लगाइएगा, जो गलत है उसको आप काट दीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप लगाएंगे तो आप इसके लास्ट में अपना स्कोर भी चेक कर सकते हैं कि आपका स्कोर कितना रहा है। तो शुरुआत करते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस से। लिखा हुआ है three cos square x minus two sine square x बराबर माइनस जीरो पॉइंट सात पाँच और थीटा जो है मतलब एक्स जो है वो आपका जीरो नब्बे के बीच में है, तो आपको एक्स का मान बताना है। तो आपको यहाँ पर समझना है कि आपका ये सवाल कैसे सॉल्व होने वाला है। तो समझिएगा यहाँ पर आप लोग, देखिएगा यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला काम क्या है, आप चाहें तो आप लोग इसमें ऑप्शन से उठा के रख सकते हैं और दूसरा तरीका ये होता है कि आप एक्स का मान निकालें। तो मैं यहाँ पर मान निकालूंगा सीधे, ठीक है। तो देखिएगा चाहे आप कॉस को चेंज करें और चाहे आप साइन को चेंज करें, किसी एक को दूसरे में चेंज कर दीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, हम यहाँ पर कॉस को चेंज करते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा, ये आपका बन जाएगा थ्री और कॉस स्क्वायर का क्या होता है, one minus sine square x, one minus sine square x होता है ना, ठीक है। और माइनस का आपका है टू साइन स्क्वायर एक्स बराबर आपका कितना, बराबर आपका है माइनस का जीरो पॉइंट सात पाँच, ठीक है। तो बराबर जगह नहीं है तो मैंने यहाँ पर देख लिया, ठीक है, इतना आपका बराबर है। इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो आपका बन जाएगा थ्री माइनस यहाँ पर आपका हो जाएगा three sine square x minus two sine square x बराबर, ठीक है, और माइनस का जीरो पॉइंट सात पाँच ये वाला, ठीक है। और इसको सॉल्व करेंगे थोड़ा तो आपको जाएगा देखिए माइनस का और तीन माइनस का तीन दो पाँच और साइन एक्स स्क्वायर गलत कर दिया, साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है, और बराबर माइनस का जीरो पॉइंट सात पाँच। अब इतना कर लेने के बाद आप लोग यहाँ पर क्या करेंगे, आप यहाँ पर क्या करिएगा, जो आपका पॉइंट सात पाँच वाला है वो आप इधर लाइएगा और साइन स्क्वायर वाला उस तरफ ले जाइए, ठीक है। तो आपका बन जाएगा थ्री और प्लस जीरो पॉइंट सात पाँच बराबर आपका बन जाएगा पाँच और साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है, इतना आपका बन जाएगा। ये आपका हो गया तीन पॉइंट सात पाँच बराबर और पाँच साइन स्क्वायर एक्स। यहाँ से आप एक काम कर सकते हैं, पाँच से काटेगा इसको, देखिए कितने बार जाएगा, पाँच इक्कन पाँच नहीं जाएगा, पॉइंट लगाएंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस, पचपन पच्चीस, आपका आ गया पॉइंट सात पाँच, ठीक है। आगे समझिए इसके बाद में, आगे दोस्तों आप लोग यहाँ पर समझेंगे तो आपका यहाँ पर दोस्तों आ चुका है साइन स्क्वायर एक्स बराबर जो आपका पॉइंट सात पाँच है ना, तो आप पॉइंट रहेगा आपका बटे में आएगा जीरो, दो जीरो बनेगा ना। और इसको जब आप सॉल्व करेंगे ना तो आपका कितना बनेगा, आपका बनेगा यहाँ पर देखिएगा पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, इतना आपका बन जाएगा। इसके बाद आप यहाँ लगाएंगे रूट, यहाँ पर लगाएंगे रूट, तो आपका क्या बनेगा, आपका बनेगा साइन एक्स बराबर अंडर रूट तीन बटा में दो। अब आप लोग खुद अपने आप सोचिएगा कि रूट तीन बटा दो किसका मान होता है साइन में, तो साइन साठ का मान होता है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, ठीक है दोस्तों। आप सभी लोग इस बात को समझ गए होंगे, यहाँ पर आपका सी वाला बिल्कुल ही राइट आंसर बन जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप लोग देखेंगे प्रश्न नंबर आपके लिए आ चुका है बाईस नंबर। इस सवाल को आप लोग यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। सवाल है कि एक समकोण त्रिभुज जिसकी भुजाएं दो सेमी, दो रूट तीन सेमी, चार सेमी दी गई हैं और के परिवृत्त का क्षेत्रफल होता है। आपसे इसके परिवृत्त का क्षेत्रफल पूछा गया है, एक समकोण त्रिभुज है। तो सबसे पहले हम लोग बनाते हैं एक समकोण त्रिभुज, इस तरीके से आपका बन जाएगा, ठीक है, जिसमें आपका दो भुजाएं दो सेमी है, दो रूट तीन है और एक चार है। सबसे बड़ी कर्ण होती है ना, तो समकोण के सामने वाली भुजा कर्ण होगी, ये आपकी चार हो गई, एक इसमें से दो है, एक आपकी है दो रूट तीन। तो मैंने यहाँ पर इस तरीके से लिख दिया है, ठीक है। आपको बताना है कि परिवृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए सवाल देखने में लग रहा है कि बहुत बड़ा सवाल हो, लेकिन परिवृत्त आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि इसका परिवृत्त के लिए खींचने के लिए इसका केंद्र कहाँ पर होगा। तो परिवृत्त का अगर आप केंद्र की बात करें तो आपका केंद्र कर्ण का मध्य बिंदु होता है, और मध्य बिंदु से इस तरीके से आपका एक वृत्त खींचाएगा इसके ऊपर, ठीक है, इस तरीके से आपका वृत्त बनेगा एक। तो इसकी त्रिज्या जो होगी ना, ये त्रिज्या आपकी होगी, इसकी त्रिज्या। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि इसकी त्रिज्या कितनी होगी, तो मैंने आपको बताया है कि कर्ण का आधा होती है तो कितना होगी, दो हो जाएगी त्रिज्या। और देखिए आपने त्रिज्या निकाल दी है और आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है इसका क्षेत्रफल। बहुत आसान सवाल हो गया आपके लिए, आपको सिर्फ वृत्त का क्षेत्रफल निकाल देना है। तो आप क्या करेंगे, पाई आर स्क्वायर कर देंगे। क्या करेंगे, पाई आर स्क्वायर कर देंगे। पाई का पाई रहेगा, आर स्क्वायर का मतलब दो का स्क्वायर कितना होगा, चार, तो आपका फोर पाई, ठीक है, फोर पाई आपका बिल्कुल राइट आंसर बनेगा। ऑप्शन नंबर आपका ए वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। आप सभी लोग यहाँ पर इस बात को समझ पा रहे होंगे। आगे दोस्तों इसके बाद चलते हैं हम लोग प्रश्न नंबर तेईस की तरफ।
और दोस्तों अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत ही बेहतरीन कंटेंट के साथ आपको रागा के प्रैक्टिस यहाँ पर मिल रहे हैं, ठीक है, और जिन्हें आप सॉल्व करिएगा। और लास्ट में आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जो है वो जरूर बताइएगा, ठीक है, कि आपका स्कोर कितना जा रहा है। देखिए प्रश्न यहाँ पर आ चुका है कि दो संख्याएं एक तीसरी संख्या की तुलना में चालीस परसेंट और पचास परसेंट कम है, दूसरी संख्या को पहली संख्या के बराबर करने के लिए कितने परसेंट से बढ़ाना होगा। सवाल को आपने पढ़ लिया है ना। अब देखिए यहाँ पर दो संख्याएं एक तीसरी संख्या की तुलना में, देखिए एक संख्या पहली संख्या, एक दूसरी संख्या और एक तीसरी संख्या, ठीक है, तीन संख्याएं। और कह रहा है दो संख्याएं तीसरी की तुलना में, इसका मतलब तीसरी संख्या को आप कुछ मान लीजिएगा। और यहाँ पर क्या है चालीस परसेंट कम है, चालीस परसेंट और पचास कम है। देखिए हम तीसरी को मान लेते हैं सौ, हमने मान लिया कि तीसरी संख्या हमारी सौ है, ठीक है, आप मान सकते हैं ना। अब सवाल को पढ़िए, सवाल कह रहा है कि दो संख्याएं तीसरी की तुलना में चालीस परसेंट और पचास परसेंट कैसी हैं, कम है। पहले वाले चालीस परसेंट कम है तो सौ से चालीस कम हो जाएगी ना, सौ का चालीस चालीस होगा तो पहली हो जाएगी साठ, और दूसरी वाली होगी पचास का मतलब पचास हो जाएगी। देखिए मैंने तीनों संख्या निकाल दी हैं, ठीक है, और आप लोग समझ भी गए होंगे। सवाल यहाँ पर कह रहा है कि दूसरी को पहली संख्या के बराबर करने के लिए कितने परसेंट बढ़ाना होगा, मतलब दूसरी पचास है और कह रहा है दूसरी को पहली के बराबर करने के लिए पचास को साठ बनाने के लिए मतलब कितना बढ़ाना होगा। तो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि दस बढ़ाना होगा। अगर हम पचास में दस बढ़ा दें तो हमारा साठ बन जाएगा, लेकिन परसेंटेज में बात की गई तो देखिए आपको पता लग गया है कि दस बढ़ाना होगा, किससे, पचास से दस बढ़ाना होगा, ठीक है, गुणा कर दीजिए सौ से, आपका आंसर निकल के यहाँ पर आ जाएगा परसेंटेज में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पचास सेकंड पचास आपका दो बार गया, आपका आ गया बीस परसेंट, ठीक है। तो आपका बी वाला यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल ही राइट आंसर बन जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वाला। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपके लिए आ चुका है प्रश्न नंबर चौबीस, और यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कि इस सवाल का आंसर क्या बनेगा। देखिए ये आपके लिए बोर्ड मास लिखा हुआ है, यहाँ पर जो आपका लिखा है ना उसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। ये आपका प्लस के बाद में कितना है, माइनस का है, पाँच का स्क्वायर है, और इस प्रकार इस प्रकार से ब्रैकेट आपका बंद है, ठीक है, सही से आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो अब आप देखिए, ठीक है, तो ये वाला मैंने यहाँ से हटा के ऊपर कर दिया है। देखिए आपको ये सवाल लगाना है ना, तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, हम लोग सबसे पीछे से स्टार्ट करते हैं। आपको पता होगा बोर्ड मास लगाने का नियम क्या होता है, बिल्कुल पीछे से नहीं, पीछे से नहीं, सबसे पहले सबसे छोटा वाला ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे, ठीक है, बात को समझिए, सबसे पहले सबसे छोटा वाला ब्रैकेट शुरुआत करेंगे यहाँ पर। तो सबसे छोटे ब्रैकेट की दोस्तों बात करेंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा है ये वाला आपका सबसे छोटे ब्रैकेट के अंतर्गत आ रहा है, और यहाँ पर भी आपका बन रहा है, और ये भी बन रहा है। तो देखिए जहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर देखते आइए आप लोग, देखिए क्या कर रहा हूँ मैं, देखिए एक सौ ग्यारह लिखता हूँ, ठीक है, एक सौ ग्यारह भाग लगा है, सही से देखना, सही से लिखना, ठीक, कहीं पर आपको थोड़ी सी गलती भी ना हो जाए, ठीक है, इसलिए तैंतीस।
और भाग लगा है। अब देखिए जो ये वाला आपका है माइनस का बाईस और भाग लगा माइनस का दो, इसको दोस्तों मैं थोड़ा यहीं पर सॉल्व करता हूँ। देखिए माइनस का बाईस आपका है और भाग लगा माइनस का दो, तो इसका मतलब बटा में आप कर देंगे माइनस का दो। तो देखिए माइनस से माइनस कैंसिल हुआ और आपका ये पूरा कट के आपका ग्यारह आएगा। यहाँ पर बात को समझ लीजिएगा, ये पूरा कट कितना आएगा आपका ग्यारह आएगा। तो मैं इसको सिर्फ यहाँ पर लिखता हूँ ग्यारह और इसका ब्रैकेट आपका बंद हो गया। ठीक है, बात समझ गए आप लोग, यहाँ पर इतना सॉल्व हो गया। आगे देखिए लिखा है का और माइनस का चार है ना, तो आप माइनस का चार लिखा देते हैं ऐसे ही ब्रैकेट में प्लस का। फिर देखिए ब्रैकेट लगाए, माइनस का लगाए, माइनस लगाइए। देखिए सिर्फ पाँच का स्क्वायर है, ध्यान रखिएगा। अगर स्क्वायर आपका ब्रैकेट के बाहर होता तो आपका माइनस का प्लस हो जाता, ब्रैकेट के अंदर आपका माइनस है और अंदर ही आपका सिर्फ पाँच के ऊपर आपका लगा है स्क्वायर। बहुत से बच्चे यहाँ पर गलती कर देंगे, वे यहाँ पर सीधे ही पाँच का वर्ग करेंगे, वो इनका आएगा पच्चीस। लेकिन यहाँ पर आपका जो स्क्वायर है ना वो सिर्फ आपका पाँच के ऊपर है, ना कि माइनस के ऊपर। तो माइनस का आपका माइनस रहेगा और पाँच का वर्ग आपका हो जाएगा पच्चीस। इस बात का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है अच्छी तरीके से, ठीक है, बात को सही समझ लीजिएगा यहाँ पर। आगे दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखिएगा यहाँ पर आपका जो ग्यारह से कटेगा ना वो आपका यहाँ पर तीन आ जाएगा। ठीक है, बात को समझिएगा, कितना आ गया आपका तीन आ गया यहाँ पर। अब देखिए आगे एक सौ ग्यारह आपका लिखा है, भाग लगा आपका आ गया तीन, फिर एक का, फिर आपका है माइनस का चार और फिर आपका प्लस माइनस पच्चीस, ये वाला आप देखिए इसका आपका हो जाएगा माइनस का पच्चीस। ठीक है, आगे देखिए एक सौ ग्यारह आपका लिखा है, भाग लगा हुआ है और देखिए तीन चौका बारह आपका माइनस का बारह हो गया और माइनस का ही आपका हो जाएगा पच्चीस। इसके बाद दोस्तों आप आगे देखेंगे ना, आगे सॉल्व करेंगे तो आपका देखिए एक सौ ग्यारह आपका लिखा हुआ है, भाग लगा, और ये आपका हो जाएगा माइनस का कितना होगा, ये आपका हो जाएगा सैंतीस, सैंतीस और सैंतीस से आप काटेंगे तो सैंतीस तीन आपका जाएगा एक सौ ग्यारह और वो भी आपका आएगा माइनस का, तो माइनस का तीन, माइनस का तीन। ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका यहाँ पर ए वाला बिल्कुल ही राइट आंसर बन रहा है। ठीक है, माइनस का तीन आपका दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर बन रहा है और आप सभी लोग इस बात को समझ भी गए होंगे। आगे दोस्तों आपको इसके बाद देखना है प्रश्न पच्चीस, ठीक है, और ये आप दोस्तों आपके लिए अनुपात वाला चैप्टर मतलब सवाल आ चुका है, तो इसको फटाफट से यहाँ पर देखते हैं हम लोग। देखिए ऐसा नहीं है यहाँ पर कोई प्रश्न मैंने ऐसा रखा हो जो आपके एग्जाम में ना आता हो, ठीक है, सभी प्रश्न आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट भी हैं और हो सकता है इस टाइप के आपको एग्जाम में देखने को भी मिले, ठीक है, इसलिए आप लोग पूरे PRACTICE SET को अच्छे तरीके से यहाँ पर सॉल्व करिएगा। और इससे पहले कि जितने मैंने आपको मॉक टेस्ट पढ़ा दिए हैं, ठीक है, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर लगभग मैंने पाँच सौ वीडियो डाल दिए हैं, लगभग पाँच सौ वीडियोज, और जिसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा अगर मिलेंगे आपको तो मॉक टेस्ट ही मिलेंगे, ठीक है, तो आपको जितना भी टाइम मिले तो आप उनमें मॉक टेस्ट को लगा सकते हैं, ठीक है, और अपनी तैयारी को देखिएगा, ठीक है, आपकी तैयारी ज़रूर इम्प्रूव होगी, ठीक है, आपका स्कोर भी बढ़ेगा। यहाँ पर दोस्तों लिखा है एक मिश्रण में रेत और रोड़ी का अनुपात सत्रह अनुपात नौ है, जबकि रोड़ी और सीमेंट का अनुपात छः अनुपात सत्रह है। मिश्रण में रेत और सीमेंट का अनुपात क्या है, ये सवाल आपका है। देखिए रेत रोड़ी की बात की गई सत्रह अनुपात नौ, क्या क्या बात की आपका रेत का आ गया रोड़ी, और आगे आप बात की गई रोड़ी सीमेंट, तो सीमेंट की बात की गई है।
देखिए रेत रोड़ी का अनुपात है सत्रह अनुपात नौ और रोड़ी सीमेंट का अनुपात है छः अनुपात सत्रह। ऐसी कंडीशन में आप क्या करेंगे, आपको रोड़ी वाला सिस्टम यहाँ पर जो है आपका बिल्कुल सेम करना पड़ेगा आपको। रोड़ी एक जगह पर नौ है, एक जगह पर छः है, तो नौ और छः आपका है, आप इसका निकाल दीजिए एलसीएम, आपका आएगा अठारह, ठीक है। आप निकाल के देख लीजिए आपका अठारह आ जाएगा। तो अब आप क्या करेंगे, आप नौ और छः दोनों को बनाएंगे अठारह, तो अगर नौ में हम दो से गुणा कर दें और छः में तीन से गुणा कर दें तो अठारह बन गया दोनों जगह पर। तो देखिए ऊपर वाला लाइन में आपको दो से गुणा कर देना है और नीचे वाला लाइन में आपको तीन से गुणा कर देना है। अब आप गुणा कर लीजिए, कितना आपका आ रहा, सत्रह में आपका आ रहा चौंतीस पहला वाला, दूसरा आपका अठारह आ रहा है, तीसरा आपका इक्यावन आ रहा है। ऑप्शन सवाल कह रहा है कि रेत और सीमेंट का अनुपात ज्ञात कीजिए। रेत सीमेंट का मतलब पहला और तीसरा ये देखना आपको है, चौंतीस अनुपात इक्यावन, सत्रह दूना चौंतीस, सत्रह तीन इक्यावन, कितना आपका आ गया दो अनुपात तीन है। दोस्तों दोस्तों यहाँ पर देख लिया आपने, आपका यहाँ पर डी वाला बिल्कुल राइट आंसर बन गया है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी वाला बन गया। ये सवाल देखिए उन्होंने थोड़ा भाषा में थोड़ा आपका बड़ा हो गया, अगर वो यहाँ पर दे देते ए अनुपात बी इतना है, बी अनुपात सी इतना है, तो आप लोग ए अनुपात सी निकालिए, ठीक है। सवाल बिल्कुल उस टाइप का है, लेकिन यहाँ पर आपका सवाल भाषा के अंतर्गत दे रखा है, ठीक है, जिससे कि स्टूडेंट बहुत ऐसे होते हैं जो इसमें परेशान हो जाते हैं कि सवाल कैसे सॉल्व होगा, ठीक है। तो आप लोग इसको भी ध्यान रखिएगा। और अनुपात निकालने का अगर आपको तरीका ना पता हो तो आप लोग वीडियो को देखिएगा, ठीक है। मैंने अनुपात निकालने के तरीके भी बता रखे हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे इसके बाद में छब्बीस नंबर को यहाँ पर देखिएगा, बहुत अच्छा सवाल है ये है, ठीक है। और देखते ही इसका आंसर भी आता है। जैसे यहाँ पर लिखा है पचास व्यक्तियों की औसत उम्र पैंतालीस वर्ष है, दस वर्ष के बाद उनकी औसत उम्र कितनी होगी। सवाल पढ़ लिया आपने, क्या पूछा गया कि आपको औसत उम्र दे रखी है और आपसे कहा गया दस वर्ष के बाद कितनी होगी। पढ़ लिया सवाल आपने। अब देखिए सवाल लगाने का तरीका क्या है, आपको पैंतालीस दे रखी है आज की औसत और कहा दस वर्ष बाद सभी की पूछी गई ना, तो अगर ऐसा हो जाए कि दस वर्ष बाद सभी की औसत कितनी होगी, या अगर सभी की आयु तीन गुना कर दें तो औसत कितने गुना हो जाएगा। जैसा सवाल कहे आप वैसा ही औसत के साथ कर दीजिएगा। यहाँ पर कह रहा है पचास व्यक्तियों की औसत आयु पैंतालीस वर्ष है, ठीक है, और दस वर्ष के बाद उनकी क्या होगी औसत, तो दस के बाद क्या ना, दस वर्ष के बाद। अब आप बताइए, आप मान लीजिए आज बीस वर्ष के हैं तो दस वर्ष के बाद आप कितने हो जाएंगे, तीस वर्ष के हो जाएंगे। वही यहाँ पर आपको करना है, ठीक है। टोटल आपको देखना है इनकी औसत उम्र कितनी है, तो इन सभी की औसत आपकी है पैंतालीस और सभी की कराए दस वर्ष बाद औसत कितनी होगी, तो इसमें दस जोड़ दीजिएगा, आपका आंसर आ गया पचपन, ठीक है। सवाल में कुछ भी नहीं था, ठीक है, थोड़ा सा आपको समझना था, ठीक है। अगर यहाँ पर कहता सभी की आयु दो गुना कर दें तो औसत भी दो गुना हो जाता, ठीक है, बात को ध्यान रखिएगा। आगे दोस्तों इसके बाद हम बात करेंगे सत्ताईस नंबर के बारे में। तो यहाँ पर आप देखिएगा, रोसेल ने किसी वस्तु को छब्बीस परसेंट की हानि पर नौ सौ निन्यानवे रुपये में बेचा था, वस्तु का लागत मूल्य क्या था। सवाल को आपने पढ़ लिया है, आपको हानि दे रखी है, ठीक है, आपको दे रखा है लॉस परसेंट, हानि परसेंट कितनी आपको देखिए, आपको देखिए छब्बीस परसेंट की।
देखिए, अगर आप लोगों ने हमारे लाभ हानि वाली वीडियो देखी है तो मैंने आपको वहाँ बताया था, ठीक है। इससे दूसरा चैनल है ट्रिकी नंबर वन, वहाँ पर दोस्तों आपको सभी चैप्टर पढ़ाए गए हैं मैथ के, ठीक है, ठीक है, सभी चैप्टर आपको पढ़ा दिए गए हैं। अगर आपको कोई सा चैप्टर सीखना है तो आप लोग वहाँ पर सीख भी सकते हैं। फिलहाल आपके पास अभी इतना टाइम नहीं है कि आप चैप्टर को सीखें, तो आप मॉक टेस्टों को लगाएं, बेहतर रहेगा आपके लिए। देखिए, हानि परसेंटेज आपका छब्बीस परसेंट है और सीपी आपका हमेशा होता है सौ परसेंट, ठीक है। अब आपको यहाँ पर ये देखना है कि इसका एसपी कितना होगा। हानि कब होती है? जब आप कोई चीज़ दस में ख़रीदें मान लीजिए और आठ में बेचते हैं तो आपको दो की हानि हो जाएगी। वही यहाँ पर है कि आपने कोई चीज़ सौ की खरीदी और छब्बीस रुपये कम में बेची, इसका मतलब कितने में बेची? चौहत्तर में। तो इसका मतलब दोस्तों यहाँ पर क्या हो गया, अगर आपका सी पी सौ परसेंट है, हानि छब्बीस परसेंट है, इसका मतलब इसका एस पी कितना होगा? चौहत्तर परसेंट, ठीक है। अब आपसे कह रहा है कि छब्बीस परसेंट की हानि पर कितने बेची? नौ सौ निन्यानवे बेची। और आपने यहाँ पर दोस्तों निकाला है कि एस पी इसका है चौहत्तर परसेंट, इसका मतलब दोस्तों क्या है कि चौहत्तर परसेंट में आपने बेची है और जिसकी वैल्यू आपको देखिए नौ सौ निन्यानवे। और इसके बाद वस्तु का लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। लागत मूल्य का मतलब आपको सौ परसेंट निकालना है ना, तो आपको निकालना है सौ परसेंट। देखिए कैसे निकालते हैं, आप लिखेंगे नौ सौ निन्यानवे, जितना निकालना उतना ऊपर लिख लीजिएगा, जितना आपको निकालना, आपको सौ निकालना सौ ऊपर लिखेगा, और जितना दे रखा था वो नीचे लिखेंगे चौहत्तर। बस इसको आप कर देंगे सॉल्व। दो से काटेगा दो तीन छः, दो सौ चौदह, दो से काटे आपका कितना बार जाएगा, आपका पचास बार, ठीक है। कितना गया? पचास बार दोस्तों आपका यहाँ पर चला गया है। अब इसके बाद, इसके बाद दोस्तों आपको आगे भी सॉल्व करना है कि आगे आपका सवाल किस टाइप सॉल्व होने वाला है। तो देखिए आप लोग यहाँ पर सैंतीस से काटना है, तो यहाँ पर अब आपको देखिएगा इसको भाग करना देखना पड़ेगा। और दोस्तों आपका भाग पूरा पूरा भी चला जाएगा, ये भी क्लियर है, लेकिन भाग करके आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। देखिएगा तो क्या करेंगे, सैंतीस आपका जाएगा दो बार, सैंतीस दूना चौहत्तर, अब कितना बचेगा यहाँ पर, तो चौहत्तर हो गया ना, दस और दस बीस, बीस और पाँच पच्चीस, ठीक है, पच्चीस बचा यहाँ पर, कितना बचा पच्चीस, और यहाँ पर नौ हो गया। अब कितनी बार जाएगा सैंतीस से, तो सैंतीस से जाएगा ना तीन सौ इक्कीस, ठीक है, सत्ताईस बार, मतलब सात बार ये भी चला जाएगा, ठीक है, सत्ताईस यहाँ पर भी आ जाएगा, ये भी सात बार चलाएगा। फिर दोस्तों गणना, ठीक है, आप देखिए, आप चाहें तो अपनी कॉपी पर भाग करके देख लीजिएगा, ठीक है, सत्ताईस बार जाएगा अभी, गुणा करके देखिएगा, जीरो का जीरो, पाँच सत्ते पैंतीस का पाँच, हाथ लगा तीन, पाँच दो दस तीन तेरह, तेरह सौ पचास आपका आ गया ना यहाँ पर। तो देखिए आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए वाला बन जाएगा, ठीक है, ए वाला ऑप्शन आपका यहाँ पर बन जाएगा। यहाँ पर आप देखिएगा अट्ठाईस नंबर आपके लिए प्रश्न आ चुका है, लिखा है अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से ड्राइव करते हुए वरुण गंतव्य पर समय से दो मिनट पहले पहुंचा। यदि वह बयालीस किलोमीटर प्रति घंटा गति से ड्राइविंग करता है तो वरुण समय से एक मिनट देर पहुंचेगा। वरुण को कितनी दूरी के लिए ड्राइव करना पड़ेगा? देखिए सवाल ये आ चुका आपके लिए, ठीक है। इसके लिए बहुत से लोग अपने अलग अलग तरीके लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप हम जो बताएं वो भी तरीका एक बार देख लीजिएगा। यहाँ पर आपको निकालने कितनी दूरी के लिए तय करता है, मतलब क्या होता है कि जब उसकी चाल ज़्यादा है तो मतलब आप जैसे मानिए मान लीजिए आप स्कूल जाते हैं, ठीक है, अगर आपकी चाल ज़्यादा होगी तो आपको समय कम लगेगा, और अगर आप धीरे धीरे जाएंगे तो आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। तो बात वही है कि चाल और समय आपका जो होता है एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होता है, मतलब उल्टा होता है। यहाँ पर देखिए पहले क्या हुआ कि दो मिनट पहले पहुँच गया और जब चाल कम कर दी तो एक मिनट देर में पहुँचा। मतलब क्या है कि जैसे मान लीजिए आपने संख्या रेखा पढ़ा होगा, बीच में आपका जीरो होता है, दो मिनट पहले का माइनस का दो यहाँ पर कर देंगे और एक मिनट बाद का मतलब यहाँ पर आपका प्लस का एक आएगा। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इसके बीच का डिफरेंस कितना है तो आपका डिफरेंस कितना बनेगा, एक दो पहले और एक बाद, मतलब टोटल तीन। अब कुछ लोग कहते होंगे तीन कैसे आया, अगर आपने संख्या लेके पढ़ रखी है तो आपको पता भी होगा, ठीक है। इनका देखिए एक एक दो तीन, ठीक है, तो इसका अंतर तीन आएगा। यहाँ पर ये बात ध्यान रखिएगा आप लोग। अगर आपने यहाँ पर अंतर निकाल दिया तो सवाल में कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है। तरीका समझिए, सवाल लगाइए। आपका सूत्र होता है दूरी बराबर, ठीक है, ट्रिक समझिएगा, S one S two upon S one minus S two गुणा टी, और अंतर आपका जो आपका देर पहले हो रहा है ना यहाँ पर, वो आपका मिनट में हो रहा है ना, तो मिनट को आप घंटे में चेंज करेंगे, साठ से भाग कर दीजिए, इतना इतना काम, ठीक है, इतना काम आप कर देंगे, बस आपका सवाल सॉल्व हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। इतना सा काम करना आपको सिर्फ है। देखिए एस वन एस टू का मतलब पहली चाल दूसरी चाल, पहले अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा, फिर बयालीस किलोमीटर, तो अड़तालीस गुणा बयालीस, और S one minus S two मतलब घटाएगा छः बचेगा, और टी कितना, समय कितना है, समय आपने निकाला यहाँ पर तीन मिनट का, तो तीन बटा में कर देंगे साठ। इतना सा आपको काम करना, ठीक है, तीस बटे साठ, ठीक है, इतना आपको काम करना है। देखिए तीन एक तीन आपका जाएगा बीस बार, ठीक है। अब देखिए छः से काटे छः इक्कन छः, छः अठे आपका जाएगा अड़तालीस, और दो इक्कन दो आपका दस आ गया, दो पंचे दस, दो चौको आठ हो गया, तो बयालीस दुनिया आपका कितना हो गया, देखिए चार दूना आठ, चार तो सोलह आपका हो गया, और बटा में आपका है दस, तो आपका जीरो हटेगा, पॉइंट लगेगा, तो सोलह पॉइंट आठ आ गया आपका, ठीक है। ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका यहाँ पर ए वाला बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बिल्कुल ही राइट आंसर बन जाएगा। आगे दोस्तों इसके बाद देखिएगा, आपके लिए मैंने गणित के यहाँ पर आठ प्रश्न रखे हैं, ठीक है, और वो भी ऐसे प्रश्न जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो मैंने आपको सभी प्रश्न रखे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपके लिए रीजनिंग के आएंगे, ये भी दोस्तों आपके लगभग प्रश्न जो हैं आपको मिलेंगे तो पंद्रह, ठीक है, पंद्रह मिलेंगे आपको रीजनिंग के, और फिर आपको जीके के मिलेंगे लगभग आठ या सात प्रश्न, ठीक है। तो इस तरीके से बिल्कुल आपका जो पेपर में मतलब जो आपका एग्ज़ाम होता है ना, बिल्कुल वैसा ही आपका यहाँ पर भी है, ठीक है। और इसका लेवल भी बहुत अच्छा है, ठीक है, इससे हार्ड लेवल का आपके एग्जाम में पूछा भी नहीं जाएगा, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैथ्स के सवाल एक दो कठिन होते हैं, सब नहीं कठिन होते हैं, तो इस तरीके से सब में देखिएगा आप लोग, तो आपको यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। और जो मॉक टेस्ट आपका बनाया गया है बहुत अच्छा मॉक टेस्ट बनाया है, ठीक है, इसमें बनाने बहुत टाइम भी लगता है हमें। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखिएगा लिखा है निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या को चुनिए।
अब दोस्तों आपको यहाँ पर क्या निकालना है, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या आपको निकालनी है, ठीक है। अब आप लोग वीडियो को रोकिएगा क्योंकि यहाँ पर रीजनिंग के आपके लिए सवाल आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप अपने माइंड को चेक करिएगा कि अब आप इसका आंसर यहाँ पर क्या कर रहे हैं। तो थोड़ी देर के लिए वीडियो को रोकिएगा और पहले खुद से एक बार चेक करिएगा क्या इसका आंसर आप निकाल सकते हैं। तो अब आप लोगों ने यहाँ पर देख लिया होगा। अब हम आपको बताते हैं, ठीक है, कौन सा यहाँ पर तरीका लगेगा। और एक चीज़, तरीका ज़्यादा हार्ड भी लगता है, ठीक है, बिल्कुल छोटा सा लगेगा, या तो जोड़ होगा या घटाना होगा, गुणा भाग तक, बस इतना सीमित है। और ज़्यादा से ज़्यादा आपका हो जाएगा तो वर्ग हो जाएगा, इतना ही होता है बस, और कुछ नहीं होता इसमें। जैसे दोस्तों यहाँ पर देखें, आप देखिए चार पाँच कितना हुआ, इनको जोड़िए कितना बनेगा, नौ, और नौ से अगर आप छः को माइनस करेंगे तो आपका तीन बन जाएगा, ठीक है। इतना सा आपको सिर्फ काम करना था। यहाँ पर आप देखिएगा छः और आठ कितना हुआ, चौदह, कितना हुआ चौदह, और चौदह में सात के कितना बचेगा, सात बचेगा, बिल्कुल सही यहाँ पर है। यहाँ पर देखिए नौ सात कितना सोलह, और यहाँ पर आपको सोलह से आठ माइनस करना है, कितना बचेगा आठ। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर सवाल सॉल्व हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग यहाँ पर भी बात को समझ गए होंगे। अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो, ताकि आपके दोस्त भी यहाँ पर चेक कर सकें कि उनका स्कोर भी कैसा रहता है, ठीक है। इसलिए आगे दोस्तों इसके बाद हम लोग बात करेंगे प्रश्न नंबर, ठीक है, देखिएगा यहाँ पर तीस नंबर के बारे में। तो ठीक है, यहाँ पर आप लोग देखेंगे अब इस तरीके से अब आपको बिल्कुल साफ दिख रहा होगा। यहाँ पर अगर साफ दिखाई ना दे रहा हो तो आप लोग इसकी क्वालिटी को बढ़ा सकते हैं, आपको साफ दिखेगा, ठीक है। आपको प्रश्न आकृति दे रखी है, उसके साथ साथ आपको चार उत्तर आकृतियाँ दे रखी हैं, ठीक है। और इसका लेवल भी आपका बिल्कुल अच्छा लेवल है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हाँ ये प्रश्न बेकार हो, आपके लिए बहुत अच्छा प्रश्न है, तो इसको सही से देख लीजिएगा एक बार। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो देखिएगा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो आपका ये जो आपका वर्ग टाइप का आपका जो एक, ठीक है, बना हुआ है ना चित्र, जो आपका वर्ग टाइप का, वो आपका देखिए यहाँ से यहाँ पर जाएंगे तो आपका पैंतालीस डिग्री पर घूम रहा है। जैसे यहाँ पर ये ब्लैक वाला इस साइड में है, फिर ये पैंतालीस घुमा तो आपका यहाँ पर आ गया, फिर पैंतालीस मतलब नीचे आ गया, फिर पैंतालीस यहाँ पर आ गया। तो इसका मतलब अब की बार कहाँ पर दोस्तों आएगा ये वाला, अब की बार ये वाला यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आएगा इस साइड में, आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। पैंतालीस को घुमाएगा तो आपका इस साइड में आ जाएगा। यहाँ पर पहला वाला और सी वाला, देखिए दो हमारे कट गए ऑप्शन, दो कट गए, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं हुई होगी आपको। अब देखिए ब्लैक वाला अगर आप पार्ट देखेंगे तो ब्लैक वाला पार्ट देखिए कहाँ पर गया, ये जो आपका पहला वाला बॉक्स है ना ये घूमा, तो जब ये घूमेगा ना तो आपका ये वाला घूम के ऐसा हो गया, तो ये वाला पॉइंट यहाँ से हटके यहाँ पर आ गया, देखिएगा, ठीक है, ये वाला पॉइंट आपका कहाँ पर आ गया, यहाँ पर पहुँच गया, आप देख सकते हैं यहाँ पर है। उसी तरीके दोस्तों क्या हुआ कि ये वाला पार्ट घूमा, जब यहाँ से यहाँ पर घूमा तो ये वाला यहाँ से भी हट गया और ये वाला यहाँ पर आ गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके बाद आगे घूमा तब तो ये वाला यहाँ से हटके कहाँ यहाँ पर पहुँचा, और ये घूमेगा अभी, तो घूमने के चक्कर में कहाँ पर आ गया, ये आपका यहाँ पर आ गया। और यहाँ से भी दोस्तों आपका आगे बढ़ा तो आपका ये वाला यहाँ पर आ गया, तो ये वाला कहाँ पर जाएगा, तो ये वाला आपका जाएगा यहाँ पर, इस वाले में, तो इस वाले में जाएगा मतलब यहाँ पर जाएगा।
और यहाँ पर अगर गया तो इसका मतलब क्या है, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बन जाएगा और ए वाला आपका गलत हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप सभी लोग यहाँ पर बात को समझ गए होंगे। मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि जो यहाँ पर आपका राइट आंसर बनेगा ये कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए इसके बाद यहाँ पर देखिए आपके लिए आ चुका है इकतीस नंबर प्रश्न। यहाँ पर देखिए आप लोग प्रश्न आकृति आपको दे रखी है, इसके साथ साथ में आपको चार उत्तर आकृतियाँ भी दे रखी हैं। अब आप लोग यहाँ पर देखेंगे, एक बार वीडियो को पॉज करिएगा और नॉन वर्बल में आप ये कोशिश करिएगा कि ये सवाल आप स्वयं लगा लें, क्योंकि एग्जाम में सवाल आप लगाएंगे, ठीक है, और कोई नहीं लगाएगा। इसलिए आप अभी से यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगा के सोचिएगा कि यहाँ पर क्या बन सकता है। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं यहाँ पर आपका क्या बनेगा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल तरीका है, देखिएगा आप इस वाली लाइन को आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर एक लाइन देख पा रहे होंगे, ये लाइन आपके पहले इस साइड में है, फिर आपके बिल्कुल सीधी हो गई ये वाली, ठीक है, इसको देखिए सिर्फ, फिर ऐसी हो गई, फिर नीचे ऐसी हो गई, अब की बार ऐसी हो जाएगी। बात को समझे कुछ आप लोग? और ऑप्शन को आप देखेंगे तो आप ऑप्शन को देख कर ही पहचान लेंगे, सिर्फ आपको ए वाले में दिख रहा होगा और कहीं भी दिख ही नहीं रहा होगा। ए वाले में दिखेगा और कहीं भी आपको दिखेगा ही नहीं, ये बात आप यहाँ पर देख लीजिएगा। ठीक है, तो और सभी गलत हो गए, आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए वाला बिल्कुल राइट आंसर बन गया है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे बत्तीस नंबर प्रश्न आपके लिए यहाँ पर है और यहाँ पर आपको बताना है कि इसके लिए आपका राइट आंसर क्या बनने वाला है। तो आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि आपको ये वाली आकृति जब आगे दिख रही है ना, तो इसमें क्या हुआ, ऊपर वाला पार्ट आपका गायब हो गया। ठीक है, ऊपर वाला पार्ट गायब हुआ और उससे जब आप आगे बढ़े तो उसके बाद में आपका नीचे वाला पार्ट भी गायब हो गया। इसका मतलब है कि ऊपर वाला गायब हुआ, उसके विपरीत वाला गायब हो गया। देखिए यहीं से बात समझ लीजिएगा, नहीं तो आगे आप लफड़ा कर देंगे। इसलिए ऊपर वाला गायब हुआ, उसके बाद में नीचे वाला मतलब उसके विपरीत गायब हो गया। ठीक है, आगे बढ़ेंगे आप लोग तो आगे यहाँ पर ये वाला इधर वाला गायब हुआ। अब आप खुद बताइएगा मुझे कि अगर इधर वाला गायब हुआ है तो अगली बार में इसके सामने वाला ये वाला गायब हो जाएगा, तो आपके पास सिर्फ आपके दो बचेंगे, तो आपके पास डी वाला बनेगा। ठीक है, बात को सही से समझ लीजिएगा यहाँ पर। ठीक है, आपका डी वाला यहाँ पर बन जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर जो आपके लिए मॉक टेस्ट मैं लेके आया हूँ, ठीक है, ये एक किताब से नहीं है, ना किसी मॉक टेस्ट से स्पेशल से, चार पांच किताबों से मिलाकर इसमें से आपके लिए सिर्फ पचास क्वेश्चन निकाले गए हैं। ठीक है, तो इसलिए ये मॉक टेस्ट आपके लिए बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर मैंने तैयार किया है और इसी तरीके से आपको डेली मॉक टेस्ट मिलते भी रहेंगे। ठीक है, तो बस आप लोग लगातार प्रैक्टिस करिएगा, जब तक आपका एग्जाम होगा तब तक आप लोग बहुत कुछ कर पाएंगे, आपका स्कोर बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। ठीक है, तो बिल्कुल टेंशन वगैरह मत लीजिए, आराम से स्कोर करिएगा अपना। देखिए देखिएगा यहाँ पर प्रश्न आकृति आपको दे रखी है, इसके लिए आपको चार उत्तर आकृतियाँ भी दे रखी हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे, ठीक है, कि इसके लिए आपका क्या बनेगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा आपका जो व्रत बना हुआ है ना, व्रत नहीं वर्ग बना हुआ है। ठीक है, तो वर्ग में आपका अगर आप इस तरीके से अगर आप एक वर्ग बनाते हैं, ठीक है, तो आपका पहले वाले में आपका यहाँ पर है, ठीक है, गोला, दूसरे में आपका नीचे हो गया, तीसरे में आपका इस साइड में हो गया, तो चौथी वाले में यहाँ पर बनेगा। तो इस साइड में आपको देखिए ना तो यहाँ पर है ना तो यहाँ पर है, तो दो ऑप्शन आपने देखते ही काट दिए।
दूसरा काम क्या होगा, पहले वाले में आपका यहाँ पर है कट, मतलब यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। दूसरे वाले में आपका इस साइड में है तो यहाँ पर बना हुआ है। तीसरे में आपका यहाँ पर नीचे है तो इस साइड में बना हुआ है। चौथे वाले में आपका यहाँ पर होगा, इस वाले में, तो इस वाले में कहाँ पर आपका ए वाले में है तो आपका ए वाला बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा। आगे दोस्तों इसके बाद बात करेंगे, यहाँ पर लिखा है चौंतीस नंबर में, ठीक है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सवाल कह रहा है कि ए बी एक मतलब रेखा पर रखा जाए, एक दर्पण को ए बी रेखा पर रखा जाए तो दी गई उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति को सही प्रतिबिंब होगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप सवाल को देख रहे हैं, आपको इसके नीचे रखना है एक दर्पण और इसको बिल्कुल पलट देना है। तो बिल्कुल आप पलट देंगे, ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पर क्या बनेगा। देखिए आप अगर पलटेंगे इसको ना तो पाँच आपका बिल्कुल उल्टा बन जाएगा। तो देखिए क्या आपका ये पाँच सीधा हो सकता है, तो गलत हो गया आपका। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर क्या देखेंगे, आप यहाँ पर ये देखेंगे कि अगर आपका एक इस साइड में है तो आपका इसके नीचे ही एक होगा, ठीक है, इस साइड में ही होगा। इसमें ऐसा चेंज हो गया ये वाला तो ये नहीं हो सकता है। इसमें आपका नौ हो गया तो ये नहीं हो सकता है। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा। चलिए यहाँ पर हम देखते हैं, ठीक है। देखिए ये सवाल आपके लिए आ चुका है, यहाँ पर है। अब आप लोग इसको अपने आप लगाइएगा और इसका आंसर आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बता देंगे, ठीक है। आगे दोस्तों इसके बाद चलते हैं हम लोग इसके बाद अगले प्रश्न में, ठीक है। और अब आप लोग यहाँ पर देखेंगे, देखिएगा इस टाइप से आपके लिए यहाँ पर सवाल आना स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर छत्तीस आपके लिए विकल्पों में से विषम को चुनिए। अब आप लोग यहाँ पर विषम चुनेंगे, वर्ग, समबाहु त्रिभुज, समषटभुज, आयत। थोड़ी देर आप सोच के देखिएगा, ठीक है, कि इनमें से कौन सा आपका विषम यहाँ पर है, वर्ग, समबाहु त्रिभुज, समषटभुज या आयत। अब मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर आपका विषम कौन सा है, आयत। क्यों क्यों आयत है, ठीक है। तो इसके लिए ये सिस्टम है कि वर्ग में सभी भुजाएं बराबर होती हैं, समबाहु त्रिभुज में सभी भुजाएं बराबर होती हैं, समषटभुज सभी भुजाएं बराबर होती हैं, आयत में आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है। इसलिए कारण सही जानिएगा, ठीक है, इसलिए होता है। अगला आपका है निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या चुनिए। अब आपको यहाँ विषम चुनना है और इस टाइप के प्रश्न आपके एग्जाम में आते भी हैं, ठीक है, तो ये मत सोचिएगा नहीं आते हैं। उन्नीस, इक्कीस, तेरह, सत्रह, अठारह, बीस, तेईस, अट्ठाईस। फिर से सोचिएगा यहाँ पर इसका राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या हो सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो राइट आंसर बनेगा ना वो कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला, अठारह से बीस, मतलब क्या अठारह बीस, मतलब ये दोनों सम संख्या हैं, बात को समझिए, ये दोनों सम संख्या हैं और सभी में और सभी में आपके विषम भी हैं और ठीक है, और हर टाइप की आपकी संख्या यहाँ पर है, ठीक है। तो आपका यहाँ पर सैंतीस नंबर का सी वाला आपका यहाँ पर बन जाएगा। आगे बात करेंगे अड़तीस नंबर के बारे में यहाँ पर, तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पर आपके लिए आ चुका है प्रश्न नंबर अड़तीस। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए। हॉकी, स्टिक, बैडमिंटन, तो आगे आपका क्या आएगा। देखिए हॉकी को खेलने के लिए हम लोग स्टिक स्टिक का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। हॉकी को स्टिक से खेला जाता है, इसी तरीके से बैडमिंटन किससे खेला जाता है, तो बैडमिंटन को रैकेट से, ठीक है। तो आपका डी वाला बनेगा, ठीक है दोस्तों, बैडमिंटन को रैकेट से खिलाता है।
आगे देखिए यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर, ठीक है, उनतालीसवां प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है और बहुत से बच्चे इसका आंसर भी गलत बताते हैं, ठीक है, गलती कर लेते हैं इसमें, तो इसको सही से देखिएगा। ए और बी एक ही बिंदु से चलना आरंभ करते हैं, दोनों विपरीत दिशा में तीस किलोमीटर चलते हैं। ए और बी है, एक बिंदु मान लिया मैंने यहाँ पर, ये और बी दोनों विपरीत दिशा में चलना शुरुआत करते हैं, ठीक है। हमने देख लिया एक चलता है इस तरफ तो एक चलता है इस तरफ, और कितने किलोमीटर चलते, तीस किलोमीटर, तीस ये गया, तीस ये गया, ये हमने मान लिया यहाँ पर ए है, यहाँ पर मान लिया बी है। ए बाएं ओर मुड़कर दस किलोमीटर चलता है। अब ए बाएं ओर, तो ए यहाँ पर है और बाएं ओर का मतलब ये नीचे की ओर मुड़ेगा, ठीक है, और कितना चलेगा, ये चलेगा दस किलोमीटर। और बी बाएं ओर दस किलोमीटर, बाएं ओर बी के लिए गया होगा तो इसके लिए ऊपर होगा, दस किलोमीटर चलता है, ठीक है। अब वह एक दूसरे से कितनी दूरी पर हैं, सवाल को समझिए यहाँ पर। अब ये कह रहा है एक दूसरे से कितनी दूरी पर हैं। अब आपको देख रहा है यहाँ पर आपका बना एक समकोण और आपका यहाँ पर बन रहा है समकोण। अब आपको यहाँ पर देखना क्या है, यहाँ पर आपको दोस्तों निकालना है कर्ण, कर्ण निकालिएगा। तो इसके लिए दोस्तों हम निकालेंगे कर्ण, कर्ण निकालेंगे, ठीक, कर्ण हम निकालेंगे कितना आएगा देखिएगा। कर्ण निकालने के लिए क्या करेंगे, लिखेंगे अंडर रूट लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, मतलब तीस का भी स्क्वायर करना हमें है और हमें दस का भी स्क्वायर कर लेना है। कितना होगा नौ सौ और प्लस का आपका होगा सौ, तो आपका हो जाएगा एक हज़ार। और एक हज़ार का दोस्तों आप निकालेंगे अंडर रूट, ठीक है, तो कितना आपका बनेगा यहाँ पर, तो आपका बनेगा दस अंडर रूट दस। आप इसको सॉल्व करके देख सकते हैं, आपका कितना आएगा दस रूट दस। आपसे कह रहा है कि अब वह एक दूसरे से कितनी दूरी पर है, आपसे पूछा गया है कि ये वाली दूरी आपने इतनी निकाली, इतनी आधी निकाली आपने, ये आपकी आगे दस रूट तीन, दस रूट दस, आपकी ये वाली बन जाएगी दस रूट दस, कुल मिलाकर आपका हो जाएगा बीस रूट दस, ठीक है। बात को समझिएगा कितना हो जाएगा आपका बीस रूट दस, ठीक है दोस्तों, आप लोग बात को समझ गए होंगे। और अगर इस टाइप का सवाल आपके एग्जाम में बनता है, ठीक है, तो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। आगे इसके बाद हम चलेंगे प्रश्न नंबर चालीस पर, ठीक है। यहाँ पर देखिए कैलेंडर से आपके एग्जाम में सवाल आ सकता है, देखिएगा, यदि बीते कल से पहले या दिन, पहले या दिन नहीं, पहले का दिन, ठीक है, पहले का दिन यहाँ पर है, यदि बीते कल से पहले का दिन, देखिए हम इस तरीके से एक लाइन करते हैं, ठीक, सवाल लगाने का तरीका समझिए। हम यहाँ पर लिखते हैं आज, हमसे कहा कि यदि बीते कल से, तो बीता कल ही हो गया, और कल से पहले दिन शनिवार था, इससे पहले क्या था, ये था शनिवार, ठीक है, शनिवार। तो आपसे सवाल में कहा गया है तो आने वाले कल, तो ये कल आ गया, के एक दिन बाद, मतलब ये एक दिन बाद हो गया, कौन सा दिन होगा। अब आप जाइए, ये शनिवार है, फिर रविवार, सोमवार, मंगलवार, और ये कौन सा होगा, बुधवार, तो बुधवार होगा ना, तो बुधवार का मतलब ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी वाला बन जाएगा, ठीक है दोस्तों, सी वाला आपका बन जाएगा। यहाँ पर आप लोग देखिएगा, इस सीरीज़ को आप फटाफट से देखिएगा और इसका आंसर आप लोग बताएंगे हमें कमेंट बॉक्स में। सवाल में कुछ भी नहीं है तो आप लोग इसका आंसर क्या बताएंगे, हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है।
यहाँ पर देखिएगा, ठीक है, आपके एग्जाम में ऐसा भी आता है कि आपके एग्जाम में पांच स्पेलिंग आपको दी होंगी, आपको उन्हें लगाना होगा अल्फ़ाबेट के अनुसार, ठीक है। तो उस टाइप का भी आपके एग्जाम में आता है। और उस टाइप के साथ साथ दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया, ठीक है, इस टाइप का भी प्रश्न आपके एग्जाम में कभी कभी आता है, ठीक है। तो आपको हर टाइप का प्रश्न आना चाहिए रीजनिंग में। तो देखिए 324 का मतलब आपको रखा है कि छः सौ उनतीस का रखा है, सैंतालीस सौ अट्ठावन का रखा है, ठीक, सबका आपको रखा है। आपको बताना है कि लाइट का अर्थ क्या हुआ। देखिएगा 324 और 629 में आप देखिए इन दोनों में कॉमन आपको क्या क्या मिल रहा है। आपको जो कॉमन मिले आप उसको देखिएगा। जैसे मुझे मान लीजिए यहाँ पर दो कॉमन मिला है, ठीक है, आपको दिख रहा है दो मिल रहा है, तो मैं दो यहाँ से काट दूंगा, यहाँ से दो काट दूंगा, और दो के लिए इनमें जो कुछ मैं दिख रहा होगा वो काट देंगे। दोनों में कॉमन देखिए क्या मिल रहा है, तो इज यहाँ पर भी है, इज यहाँ पर भी है, तो दो के लिए इज आपका हो गया। यहाँ पर पूछा गया लाइट के लिए, तो उससे हमें मतलब नहीं है। अगला देखेंगे दोस्तों यहाँ पर, अब आप देखिएगा इसको देखिएगा और इसको देखिएगा, कुछ मिल रहा है आपको? तो आपको नहीं मिल रहा होगा। इसको आप देखिए, इसको फिर से देखिए, इसको एक बार, ठीक है, इन दो को आप देखिएगा। अब देखिए कुछ आपको मिला यहाँ पर, तो आपको चार चार मिल गया, तो चार से आपका यहाँ पर चार कैंसिल हुआ, और आपका चार के लिए देखिए यहाँ पर ब्राइट, आपका ब्राइट कैंसिल हुआ। आपको बता लाइट के लिए आपका यहाँ पर बचा है लाइट, और लाइट के लिए यहाँ पर आपको बचा है तीन, तो लाइट के लिए आपका तीन बन जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए वाला बनेगा, ठीक है दोस्तों। लाइट के लिए कितना आपका बन जाएगा, तीन। यहाँ पर अब देखिए आपके लिए जीके प्रश्न आ चुके हैं। यहाँ पर लिखा है निम्न में से प्रोटीन का अति समृद्ध स्रोत कौन सा है? काला चना, सफ़ेद चना, मटर, सोयाबीन। प्रोटीन का सबसे उत्तम मतलब सबसे अच्छा कौन सा है? तो सोयाबीन। बयालीस परसेंट प्रोटीन होती है, ठीक है, बयालीस परसेंट प्रोटीन होती है सोयाबीन के अंतर्गत, सबसे ज़्यादा प्रोटीन होती है, ठीक है। जो प्रश्न आपको याद ना हो फटाफट से याद भी करते चलिएगा ताकि एग्जाम में कोई समस्या ना हो। यहाँ पर देखिए निम्नलिखित प्रधान भारतीय प्रधानमंत्री में से किसने लोकसभा में अविश्वास मत का सामना करने से पहले त्यागपत्र दे दिया था, उसका नाम बताइए। तो उनका नाम था चौधरी चरण सिंह, ठीक है। चौधरी चरण सिंह ने अविश्वास मत का सामना करने से पहले ही त्यागपत्र दे दिया था। यहाँ पर देखिएगा मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? दोस्तों आपके एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि मानव शरीर में कितनी हड्डियाँ होती हैं, कितनी होती हैं? दो सौ छः, हाँ ठीक है। और सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है, सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो इस टाइप से आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं। खोपड़ी में कितनी हड्डियाँ हड्डियाँ होती हैं, ठीक है, चेस्ट में कितनी हड्डियाँ होती हैं, तो आप लोग इनको भी याद कर लीजिएगा, ठीक है, कहीं से आप निकाल लीजिएगा गूगल वगैरह से, और आप इनको भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। मेन मेन चार पांच यही प्रश्न होते हैं, छोटी हड्डी, बड़ी हड्डी कौन सी होती है, खोपड़ी में कितनी हड्डियाँ होती हैं, ठीक है, और चेस्ट में कितनी हड्डियाँ होती हैं, ठीक है। तो इस टाइप से आपके मेन मेन होते हैं, कुल हड्डियाँ कितनी होती हैं, तो इस टाइप से आपके बनते हैं प्रश्न। छोटी हड्डी की बात की गई है, कौन सी होगी? स्टेप्स, ठीक है, कौन सी बनेगी दोस्तों यहाँ पर? स्टेप्स बनेगी।
आगे दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर आपके कहा गया ग्लिम्पसेज ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, मतलब क्या है कि विश्व इतिहास की झलक का लेखक कौन है? अब्दुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू, एस गोपालन और राधा कृष्णन। The glimpses of world history कौन है? जवाहरलाल नेहरू, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग इसको, जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने एक अविश्वास प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू लाए थे संसद में, ठीक है, अविश्वास प्रस्ताव जिसे मिनी संविधान कहते हैं। तो कौन सा था? बयालीसवां संविधान संशोधन, याद रखिएगा बयालीसवां संविधान संशोधन था उन्नीस सौ छिहत्तर का, ठीक है। इसमें ये अविश्वास प्रस्ताव इन्होंने, मतलब क्या था यहाँ पर कि बयालीसवें संविधान संशोधन में इनका जो था मिनी, उसको कहते हैं मिनी संविधान कहते हैं, ठीक है। और इसमें तीन शब्द जोड़े गए थे संविधान में, कौन कौन से थे? एकता और अखंडता, धर्मनिरपेक्षता और एक शब्द होता समाजवादी, ठीक है। तो तीन शब्द वहाँ पर जोड़े गए थे। यहाँ पर आप देखेंगे अमजद अली खान किस संबंधित है? अमजद अली खान किससे हैं? सरोद से, ठीक, सरोद से हैं। हरि प्रसाद चौरसिया बांसुरी से हैं, ठीक है, और अमजद अली सरोद से हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, वो आप समझिएगा, यहाँ पर देख लेना अपने आप, चार पांच होते हैं इंपॉर्टेंट जो बहुत ज़्यादा, तो उनको देखिएगा। पहला एशियाई खेल कहाँ आयोजित किया गया था? पहला एशियाई खेल बताइएगा, बैंकॉक, टोक्यो, ढाका, नई दिल्ली। तो नई दिल्ली में, ठीक है, नई दिल्ली में पहला एशियाई खेल जो है आयोजित किया गया था। दोस्तों आप लोग दिवस वगैरह को याद रखिएगा, ठीक है, और अब आप लोग मुख्यमंत्री, राज्यपाल वगैरह भी याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि अब समझ लीजिए पंद्रह दिन आपके बचे हुए हैं, तो आप लोग अभी से इन पर डेली आप लोग एक एक टॉपिक को कवर करिएगा यहाँ से जीके वाला, ठीक है, तो उसमें से भी आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों इसके बाद देखेंगे हम लोग कौन सा धातु सबसे हल्का होता है, सबसे हल्का धातु कौन सा है? लिथियम, ठीक है। सबसे हल्के धातु की बात की जाए कौन सा होगा? लिथियम, ठीक है। और लास्ट आपका है भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर कौन सी है? स्वेज नहर, ठीक है, स्वेज नहर है। और अगर मैं बात करूं कि मन्नार की खाड़ी कहाँ पर है? पाक जल डमरू मध्य, तो ये कहाँ पर है? ये श्रीलंका और भारत के बीच में है, पाक जल डमरू मध्य या मन्नार की खाड़ी। तो इस तरीके से दोस्तों आपके यहाँ पर पूरे तीस प्रश्न कंप्लीट हुए हैं, जिनमें दोस्तों आपको सभी प्रश्न आपको रीजनिंग, मैथ और जीके से मिले हैं। और इसी तरीके से आपका एग्ज़ाम होगा, उसमें भी आपका रागा का पोर्शन आएगा। तो अब आप लोग अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपने कितना स्कोर कर लिया है। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।